नमस्कार दोस्तों, मैं प्रदीप चंद्र, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों, प्राचीन भारतीय इतिहास विषय के क्रम में इस वीडियो में हम बात करेंगे स्थापत्य कला की, जो कि प्राचीन भारत से संबंधित स्थापत्य कला के बारे में आप तक जानकारी दे रहे हैं। साथ ही दोस्तों, ये वीडियो आगामी परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए रिवीजन के तौर पर बनाया गया है। इस वीडियो में हम ज़्यादा विस्तार से चर्चा नहीं करेंगे। साथ ही दोस्तों, वीडियो में किसी भी तरह की त्रुटि, संदेह के लेकर के आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। साथ ही आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है आपकी feedback at the rate Gmail dot com. Video पसंद आता है तो अपने दोस्तों से भी अवश्य साझा करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवश्य दबाएँ। दोस्तों दोस्तों ये वीडियो केवल आगामी परीक्षाओं को देखते हुए रिवीजन के तौर पर बनाया गया है। अगर यहाँ से किसी भी तरह का प्रश्न आता है तो आगामी परीक्षाओं में आपको किसी भी तरह की परेशानी नहीं होनी चाहिए उन प्रश्नों का उत्तर देने में। ठीक है दोस्तों, शुरू करते हैं अपना ये वीडियो जिसमें हम बात करें प्राचीन भारत के दौरान स्थापत्य कला का विकास किस तरह से हुआ था। मध्य प्रदेश में स्थित जो खजुराहो नामक स्थल है, खजुराहो के मंदिरों का निर्माण चंदेल शासकों के द्वारा कराया गया है। ठीक है, खजुराहो मंदिरों का निर्माण किसने कराया है? चंदेल शासकों के द्वारा कराया गया। खजुराहो मंदिर का निर्माण कहाँ पर है? मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में है खजुराहो के मंदिर। ठीक है, और ये चंदेल स्थापत्य कला का एक विशिष्ट उदाहरण है। कौन? खजुराहो के मंदिर। और इन मंदिरों का निर्माण कब से किस बीच हुआ है? ये जो है नौ सौ पचास ईस्वी से लेकर के एक दस सौ पचास ईस्वी के दौरान। ठीक है, नौ सौ पचास ईस्वी से दस सौ पचास ईस्वी के दौरान इन शासक इन खजुराहो मंदिरों का निर्माण हुआ है। साथ ही जो खजुराहो मंदिर है उनमें महत्वपूर्ण जो मंदिर है कंदरिया महादेव का मंदिर है, सर्वोत्तम उदाहरण है कंदरिया महादेव का मंदिर। पूछा जाए कंदरिया महादेव का मंदिर किस शासक काल, किस शासक के द्वारा बनाया गया है? चंदेल शासकों के द्वारा बनाया गया है। और खजुराहो में भी जो है चंदेलों के द्वारा कितने यहाँ पर मंदिर के बनाए गए हैं? पिचासी मंदिरों का निर्माण किया गया, ठीक है, पिचासी मंदिरों का निर्माण किया गया है। और इनमें से महत्वपूर्ण कौन कौन से? ये जो है कि वैष्णव धर्म से संबंधित हैं, शैव से, शैव मत से संबंधित हैं, शैव वै जो वैश, वै, वैष्णव को मानते हैं, जो शैव को मानते हैं, शाक्त को मानते हैं, साथ ही जैन धर्म से संबंधित मंदिर हैं, ठीक है। चंदेलों ने किन किन धर्मों से संबंधित मंदिर बनाए हैं? वैष्णव से, शैव से, शाक्य से, शाक्त थे और साथ ही जो है जैन से, ठीक है, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा बात करते हैं खजुराहो का मात, जो कि मातंगेश्वर मंदिर है, भगवान शिव को समर्पित मंदिर है, ठीक है। पूछा जाए खजुराहो का मातंगेश्वर मंदिर किससे संबंधित, किसको समर्पित है? शिव को समर्पित है। किसने बनाया खजुराहो का जो है मातंगेश्वर मंदिर? जो है कि चंदेल शासकों ने बना, बना है। और ये संभवतः इसको माना गया है कि राजा धंग के काल में निर्मित है, ठीक है, राजा धंग के काल में निर्मित है। कौन सा? मातंगेश्वर मंदिर शिव का, यह आपको याद रखना है। और यह मंदिर जो है नागर शैली में निर्मित है। पूछा जाए खजुराहो का में स्थित जो है कि नात जो मातंगेश्वर मंदिर है भगवान शिव को समर्पित, वह किस शैली में निर्मित है? नागर शैली में निर्मित है। और जैन मंदिरों में जो है यहाँ पर कौन सा मंदिर है? पार्श्वनाथ मंदिर प्रसिद्ध है, ठीक है। पार्श्वनाथ मंदिर जैन मंदिरों में प्रसिद्ध है। किसके द्वारा बनाया गया? चंदेलों के द्वारा बनाया गया है पार्श्वनाथ मंदिर, ठीक है। जैन, ये आपको याद रखना कि जैन, जैन धर्म से संबंधित है। खजुराहो के मंदिरों में चौसठ योगिनी मंदिर है, ब्रह्मा मंदिर है, साथ में जो है कि लाल गुआ महादेव मंदिर है, लाल गुआ महादेव मंदिर और लक्ष्मण मंदिर है, साथ ही जो है कि विश्वनाथ मंदिर है, ठीक है। विश्वनाथ मंदिर ये कहाँ कहाँ पर है आपको याद रखने हैं।
खजुराहो के अगर अन्य मंदिरों की अगर बात करें तो इसमें जो है चौंसठ योगिनी मंदिर है, ठीक है। कौन सा चौंसठ योगिनी मंदिर है? ब्रह्मा मंदिर है, लाल गुआ मंदिर है, महादेव मंदिर है, साथ में लक्ष्मण मंदिर है, ठीक है। लाल गुआ का महादेव मंदिर, ठीक है, लाल गुआ महादेव मंदिर, लक्ष्मण मंदिर और जो है विश्ववना, ठीक है, विश्ववना मंदिर हो गया, लक्ष्मण मंदिर हो गया, लाल गुआ महादेव मंदिर हो गया, ब्रह्मा मंदिर हो गया और चौंसठ योगिनी मंदिर। ये जो है कि किसके शासनकाल के दौरान बने? ये आपके जो है चंदेलों के शासनकाल के दौरान बने खजुराहो में, ठीक है। खजुराहो को जो है विश्व धरोहर सूची में भी शामिल किया गया है, ठीक है, यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है। साथ ही यहाँ पर जो है भीमबेटका, भीमबेटका की गुफाएं शामिल की गई हैं। भीमबेटका की गुफाएं कहाँ पर हैं? आपको याद रखना कि खजुराहो जो है कि मध्य प्रदेश में है, ठीक है। इसके अलावा जो है कि यहाँ पर सांची स्तूप भी है मध्य प्रदेश में, सांची स्तूप को भी विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है और खजुराहो के मंदिरों को भी विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है। दशावतार देवलगढ़ मंदिर की बात होती है, दशावतार देवलगढ़ मंदिर प्राचीन भारत का सबसे प्राचीनतम मंदिर है, पहला प्राचीनतम मंदिर ही दशावतार मंदिर है, देवलगढ़ ललितपुर में स्थित है, उत्तर प्रदेश में, ठीक है। और ये गुप्तकालीन मंदिर है, ठीक है। गुप्तकाल के दौरान हमने आपको बताया भी था, दशावतार मंदिर सबसे प्राचीनतम मंदिर है, ललितपुर में स्थित है, ठीक है, ललितपुर उत्तर प्रदेश में। और ये जो है प्रा, प्राचीन भारत में जो गुप्त काल से संबंधित गुफाओं का जो चित्रांकन के जो उदाहरण मिलते हैं, दो दो यहाँ पर उदाहरण मिलते हैं। अजंता की गुफाओं में जो चित्रांकन किसके समय के शासनकाल के दौरान हुआ है, ये गुप्त गुप्तों गुप्त काल से संबंधित है अजंता की गुफाएं भी। साथ ही जो है कि जो बाघ गुफा है वो भी गुप्त काल से संबंधित है, ठीक है। अजंता की गुफा और साथ ही जो है कि बाघ गुफा ये गुप्त काल से संबंधित भी रही हैं, ठीक है, आपको याद रखना है कि। और जो अजंता गुप्त काल के दौरान इन गुफाओं में जो चित्र किया गया है वो लोक जीवन से संबंधित चित्र हैं और अजंता की गुफाओं में जो गुफाएं हैं वो बौद्ध धर्म से संबंधित है, ठीक है। जो बौद्ध धर्म से संबंधित गुफाएं हैं, ठीक है, वो किसके काल के दौरान जो है चित्रांकित की गई हैं, गुप्त काल के दौरान। और इन्हीं गुफाओं में जो लोक जीवन से संबंधित जो चित्र किए गए हैं अजंता की गुफा और बाघ गुफा में, वो किससे संबंधित हैं, आपको याद रखना कि गुप्त काल से संबंधित हैं, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं माउंट आबू का दिलवाड़ा का जैन मंदिर जो है वो संगमरमर से निर्मित किया गया। माउंट आबू का दिलवाड़ा का जैन मंदिर जैन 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 धर्म से संबंधित है और इसको संगमरमर से निर्मित किया गया। किसने? गुजरात के जो चालुक्य यानी जिनको सोलंकी वंश भी कहा गया है, ठीक है, चालुक्य शासकों के जो राजा था भीमदेव प्रथम का सामंत था, ठीक है, भीमदेव प्रथम का सामंत था विमल शाह, विमल शाह के द्वारा निर्मित किया गया। पूछा जाए माउंट आबू का जो है कि माउंट आबू दिलवाड़ा का जैन मंदिर किसने निर्मित किया गया, किसके द्वारा निर्मित किया गया है? विमल शाह के द्वारा। किसका ये सामंत था, किसका जो है कि अधिकारी था? ये भीमदेव का था, ठीक है। किस वंश से संबंधित है? ये चालुक्य वंश से संबंधित है, आपको याद रखना है। और इसकी जो नक्काशी साथ में सुंदर जो है मीनाकारी बहुत प्रसिद्ध है। साथ ही जो है कि जो कि पालीताना का एक पवित्र जैन मंदिर भी गुजरात के भावनगर में स्थित है, ठीक है। गुजरात के भावनगर में कौन सा जैन मंदिर स्थित है? पालीताना का जो है पवित्र जैन मंदिर। पालीताना का मंदिर किससे संबंधित है? जैनों से संबंधित है, गुजरात के भावनगर में है। और ये शत्रुजन शत्रुजय शत्रुंजय शत्रुंजय, ठीक है, यहाँ पर शत्रुंजय शत्रुंजय की पहाड़ियाँ में स्थित है, ठीक है। शत्रुंजय की पहाड़ियाँ, शत्रुंजय की पहाड़ियाँ कहाँ पर स्थित है? शत्रुंजय की पहाड़ियाँ गुजरात राज्य में है, ठीक है, आपको याद रखना है।
एलिफेंटा गुफाएँ की बात करें, एलिफेंटा गुफा जो है प्रसिद्ध है, यहाँ पर जो राष्ट्रकूट शासकों द्वारा एलिफेंटाओं का निर्माण किया गया। एलिफेंटा गुफाओं का निर्माण किसने करा था? एलिफेंटा गुफा का निर्माण राष्ट्रकूट शासकों के द्वारा कराया गया एलिफेंटा गुफा का निर्माण, ठीक है, आपको याद रखना है कि और यहाँ पर जो है कि पाँच गुफा, यहाँ पर जो है पाँच गुफा मंदिर प्राप्त हुए हैं, ठीक है, पाँच गुफा मंदिर प्राप्त हुए हैं, जिसमें से जो है हिंदू धर्म में मुख्यतः जो है शिव से संबंधित मूर्तियाँ मिली हैं, ठीक है, और यहीं पर जो है कि बौद्धों की दो गुफाएँ भी मिली हैं, ठीक है। पूछा जाए जो एलिफेंटा की गुफाएँ हैं वो किससे संबंधित हैं? हिंदू धर्म और बौद्ध धर्म से संबंधित है, ठीक है। और इन गुफाओं का निर्माण जो निर्माण किया गया वो पांचवीं से छठी सतवीं सती ईस्वी में किया गया, ठीक है। और यहाँ की जो प्रसिद्ध यहाँ पर मूर्ति मिली है वो त्रिमूर्ति शिव की जो है प्रतिमा प्राप्त हुई है, ठीक है, त्रिमूर्ति शिव की प्राप्ति हुई है, ठीक है। पाँच गुफाएँ हैं, दो गुफाएँ बौद्धों से संबंधित हैं और तीन गुफाएँ हिंदू धर्म से संबंधित हैं, ठीक है। शिव को समर्पित ये गुफाएँ हैं, ठीक है। कौन सी? एलिफेंटा की गुफाएँ राष्ट्रकूट शासकों के द्वारा इनका निर्माण किया गया है, ये आपको याद रखना है। एलोरा गुफाएँ की बात करें, एलोरा की गुफाएँ जो है कि कहाँ? औरंगाबाद महाराष्ट्र में है, ठीक है, औरंगाबाद महाराष्ट्र में है, ये आपको याद रखना है। साथ ही जो है कि ये शैलकृत गुफाएँ हैं, ये विश्व में प्रसिद्ध हैं और इनमें यहाँ पर जो है चौंतीस गुफाओं का निर्माण किया गया। एलोरा में कुल कितनी गुफाएँ हैं? चौंतीस गुफाएँ हैं। और अभी हमने बात करी थी आपकी एलिफेंटा में कितनी गुफाएँ हैं? पाँच गुफाएँ हैं मुख्य रूप से, तीन गुफाएँ हिंदू धर्म शिव से संबंधित है, दो गुफाएँ बौद्ध धर्म से संबंधित है, ठीक है, आपको याद रखना है। यहीं पर से जो है शिव की जो है त्रिमूर्ति शिव की प्रतिमा प्राप्त हुई है, ठीक है, त्रिमूर्ति शिव की, आपको याद रखना है कि। और साथ में जो चौंतीस गुफाएँ हैं, थर्टी फोर जो सेल्डर्स हैं वो रॉक सेल्डर्स हैं वो एलोरा में है, ठीक है। ये किसके दौरान काल, किसकी गुफाएं ये विभिन्न कालों में बनी है, ये जो गुफाएँ हैं एक से बारहवीं तक जो गुफा है, एक नंबर से बारहवीं तक इन गुफाओं को नंबर दिया गया है। पहली से बारहवीं गुफा तक जो है कि बौद्ध धर्म से संबंधित है, तेरहवीं से उनतीस गुफाएँ, उनतीसवीं गुफा तक जो है कि हिंदू धर्म से संबंधित है, चौंतीस से चौंतीस गुफाएँ जो है, पाँच गुफाएँ कुल मिलाकर के किससे संबंधित है? जैनों से संबंधित, तीस से चौंतीस। पहले नंबर पर बौद्ध से संबंधित गुफाएँ हैं, दूसरे नंबर पर तेरहवीं से उनतीस लेकर के जो है कि आपको हिंदू धर्म से, चौंतीस से जो है कि तीस से चौंतीस नंबर की जो गुफाएँ हैं वो आपकी जैनियों से संबंधित है, जैन धर्म से, तीनों के तीन धर्मों से संबंधित हैं एलोरा की गुफाएँ, ठीक है, महाराष्ट्र औरंगाबाद में है और ये थोड़े से अंतर पर ही बनी है, ठीक है। और यहाँ पर जो है कि अलंकृत जो कैलाश मंदिर शैलकृत स्थापत्य का उत्कृष्ट उदाहरण है। कैलाश मंदिर किसके द्वारा बनाया गया है? ये विभिन्न शासनकाल के दौरान बनाया है और द्रविड़ शैली में है। और ये इसका जो है राष्ट्र जो है कि राष्ट्र जो राष्ट्रकूट शासक था, राष्ट्रकूट शासक जो है कौन था? कृष्ण प्रथम ने बनाया, ठीक है। पूछा जाए कैलाश मंदिर जो कि एलोरा का, औरंगाबाद एलोरा का जो है कैलाश मंदिर किसने निर्मित किया है? ये राष्ट्रकूट शासक जो है किसने निर्मित किया है? कृष्ण प्रथम ने करा है, ठीक है। राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम ने एलोरा का कैलाश मंदिर का निर्माण किया गया है। एलोरा का कैलाश मंदिर किस शैली में निर्मित है? द्रविड़ शैली में निर्मित है एलोरा का कैलाश मंदिर, ठीक है, ये आपको याद रखना है। प्राचीन भारत में जो सबसे शैलकृत गुफाएँ कहाँ पर हैं? नासिक, एलोरा और अजंता की हैं, ठीक है। प्राचीन भारत में सबसे अत्यधिक शैलकृत जो गुफाएँ हैं, चित्रकारिता वाली गुफाएँ हैं, प्राचीन इतिहास की जो जानकारी देती हैं कौन कौन सी? नासिक गुफा, एलोरा गुफा और अजंता गुफा, ठीक है। और ये तीनों स्थान कहाँ पर है? महाराष्ट्र में, ठीक है। अभी हम बता चुके हैं ऊपर एक बार से, दोबारा से आपके सामने आ गया तथ्य, आप देख लीजिए। बात करते हैं इन गुफा जो बौद्ध धर्म के लिए विख्यात है, नासिक की गुफा। नासिक की गुफा पूछा जाए, नासिक जो नासिक में जो गुफाएं हैं वो किस धर्म से संबंधित हैं? बौद्ध धर्म से संबंधित हैं। इन्हें जो है कि पांडव लेनी भी कहा गया, ठीक है। पूछा जाए नासिक में जो बौद्ध धर्म से जो गुफाएं हैं उनको अन्य किस नाम से जाना गया है? पांडव लेनी नाम से जाना गया, ठीक है। पांडव लेनी आपको याद रखना है। राष्ट्रकूट शासकों के दौरान वैसे तो जो है कि इन्होंने ब्राह्मण धर्म को महत्व दिया था, किंतु ब्राह्मण धर्म की तुलना में जो है जैन धर्म का राष्ट्रकूट शासकों के दौरान जो है राष्ट्रकूटों के समय जो है कि अधिक प्रचार प्रसार किस धर्म का हुआ था? जैन धर्म का प्रचार हुआ था। और किस तो किस शासकों के दौरान? राष्ट्रकूट शासकों के दौरान। आपको याद रखना है कि प्राचीन भारत में राष्ट्रकूट शासकों के दौरान जैन धर्म का अत्यधिक जो है प्रचार प्रसार हुआ था और इन्हें राजकीय संरक्षण भी प्राप्त हुआ था, ठीक है। राष्ट्रकूटों राष्ट्रकूट शासक जो जो अमोघ वर्ष था, अमोघ वर्ष के जो है गुरु गुरु जिनसेन थे, ठीक है। जिनसेन एक जो है कि कौन थे? आपके जो है कि जैनी थे, जैनी जिनसेन गुरु थे किसके? अमोघ वर्ष के राष्ट्रकूट शासक था अमोघ वर्ष, ठीक है। और जिसे को आज जिन्होंने जिनसेन ने किसकी रचना करी है? आदि पुराण। पूछा जाए आदि पुराण किस धर्म से संबंधित है? आदि पुराण जैन धर्म से संबंधित है। और आदि पुराण की रचना किसने करी है? जिनसेन ने करी है। और जिनसेन के जिनसेन जो राष्ट्रकूट शासक थे उस समय राष्ट्रकूट शासकों साम्राज्य के समय जो है कि जैनियों को जैनियों को शासकों में सेना सामंतों और साथ ही जो है सेना सेनापतियों के जो है पद भी यहाँ पर दिए जाने लगे थे, ठीक है। पूछा जाए किस शासनकाल के दौरान, किस शासकों के दौरान जैन धर्म के अनुयायियों को सैनिकों और सामंतों के पद दिए जाने लगे थे? ये आपको जो है राष्ट्रकूट शासकों के दौरान दिए जाने लगे थे, ठीक है। अजंता की गुफाओं की अगर बात करें, अजंता की गुफाएँ जो है वाकाटक राजवंश के द्वारा अजंता की गुफाओं का निर्माण किया गया, ठीक है। अजंता की गुफाओं का निर्माण किसके द्वारा किया गया है? वाकाटक राजवंश के दौरान अजंता की गुफाओं का निर्माण किया गया है। साथ ही जो है कि जो नासिक गुफा नासिक गुफाओं का जो है कि किसके द्वारा किया गया है? आपका जो है कि बौद्ध धर्म से संबंधित है नासिक गुफाएँ, ठीक है। और जो है कि राष्ट्रकूट शासकों के समय जो है कि जैन धर्म का बहुत ज़्यादा प्रचार प्रसार हुआ, ये आपको याद रखना है, ठीक है। बात करते हैं आगे अजंता की, जो अजंता में जो है कि कुल जो सोलह नंबर की गुफा है, अजंता की सोलह नंबर की गुफा है, वहाँ पर एक मरण जो कि मरणासन राजकुमारी का चित्र प्रशंसनीय है, ठीक है। पूछा जाए अजंता की जो है कौन से नंबर की गुफा में मरणासन राजकुमारी का जो है चित्र उत्कीर्ण किया गया या प्रशंसनीय है, तो आपकी सोलहवें नंबर की गुफा में, ठीक है। और इसकी प्रशंसा करते हुए इतिहासकार ग्रिफिथ ग्रिफिथ और वे वर्गेस वर्गेस और फर्ग्यूसन, वर्गेस फर्ग्यूसन और ग्रिफिथ ने कहा कि करुणा भाव एवं अपनी कथा को स्पष्ट ढंग से कहने की दृष्टि से यह चित्रकला की ऐतिहासिक और अनितक्रमणीय रचना है, ठीक है, अनितक्रमणीय रचना है, ये आपको ध्यान रखना है। बात करते हैं गुफा संख्या जो सोलह है उसका जो है कि शासक हरिषेण के मंत्री किसने बनाई थी? यह जो कि बार बारहदेव ने, ठीक है, बराहदेव ने, जो कि बरद, बरादेव ने, ठीक है, बरा, बराहदेव ने बराहदेव ने बनाई थी और बौद्ध धर्म को ये दान में दी थी, ठीक है। पूछा जाए गुफा संख्या जो आपकी जो आपकी अजंता की गुफा संख्या सोलह है, गुफा संख्या सोलह है, वो किस धर्म से संबंधित है? बौद्ध धर्म से संबंधित है। किसने बनाया था? जो कि हरिसेन हरिसेन राजक था वाकाटक वंश का, वाकाटक वंश के द्वारा बनाया गया था। अजंता की गुफाओं को संरक्षण जो है वाकाटक वंशों ने दिया था, तो वाकाटक शासकों ने दिया था, तो उसी का मंत्री था बराहदेव, ठीक है, बराहदेव, उसने जो है कि बौद्ध धर्म के लिए इसको बना करके बौद्ध धर्म को दान दिया था, ठीक है। आपको याद रखना कि सोलह नंबर की गुफा अजंता की। साथ ही बात करते हैं जो अजंता की गुफाओं में अनेक प्रकार की फूल पत्तियाँ और वृक्षों की आकृतियों से सजावट की गई है। साथ ही जो है कि बुद्ध एवं बोधिसत्व की प्रतिमाओं का चित्रण जातक कथाओं के, जातक कथाओं से यहाँ पर जातक कथाओं का वर्णना, वर्णन किया गया है। कहाँ पर? अजंता की गुफाओं में जातक कथाओं से संबंधित चित्रों का वर्णन किया गया है, ठीक है। जातक कथाओं से संबंधित चित्रों का वर्णन और कहानियों का वर्णन किया गया है अजंता की गुफाओं में। आपको याद रखना है कि बौद्ध धर्म से, ठीक है। और जो ज़्यादातर चित्र हैं वो जातक कथाओं से हैं, ये हम कह चुके हैं, ठीक है, आपको बता चुके हैं। साथ ही बात करते हैं पूरी पुरी पुरी जो उड़ीसा में है, पुरी जगन्नाथपुरी, ठीक है, वहाँ पर जो है कोणार्क मंदिर है, सूर्य का एक विशाल मंदिर है। और इसकी किसने बनाया था इसको? नरसिंह देव प्रथम, जो कि नरसिंह देव प्रथम चंड चोंड गंग, ठीक है, चोंड गंग ने बनाया था, ठीक है, चोंड गंग ने, चोट गंग ने बनाया था, चोट गंग ने नरसिंह वर्मन प्रथम ने, ठीक है। आप इतना भी याद करें, नरसिंह वर्मन प्रथम, इतना ही पूछा जाएगा परीक्षा में, नरसिंह वर्मन प्रथम ने बनाया था कोणार्क का जो है सूर्य मंदिर, ठीक है, कोणार्क का सूर्य मंदिर किसने बनाया था? नरसिंह वर्मन प्रथम ने बनाया था। और इसका निर्माण किस शैली में हुआ था? जो है विशिष्ट शैली की, ये अपनी जो है विशिष्ट शैली के लिए प्रसिद्ध है। साथ ही जो है कि ये मंदिर जो है कि तेरहवीं सदी के दौरान बना हुआ था। और यह जो है एकाश, ये जो है पत्थरों पर तराशने के बाद इसमें जो मंदिर है उसमें एक विशाल चबूतरे में ये बनाया गया है, विशाल चबूतरे में बनाया गया है। कौन सा? कोणार्क का सूर्य मंदिर। साथ ही जो है कि इसमें जो मंदिर के जो है चारों तरफ इसमें जो है कि बारह पहिए लगाए गए हैं, बारह पहिए लगाए गए हैं। साथ ही जो है कि इसमें सूर्य, सूर्य के रथ का पूरा आभास देने के लिए चबूतरे के सामने की जो सीढ़ियाँ हैं वहाँ पर सात अश्वों की एक स्वतंत्र मूर्ति भी बनाई गई है, ठीक है, सात अश्वों की स्वतंत्र मूर्ति भी बनाई गई है। मानो ऐसा लगता है कि जो कि सात जो मंदिर जो रथ के रूप में इसको बनाया गया है, ऐसा लगता है कि घोड़ों के द्वारा जो है इस मंदिर को खींचा जा रहा है, ठीक है। कोणार्क के सूर्य मंदिर को जो है काला पैगोडा भी कहा गया, ठीक है, ब्लैक पैगोडा भी कहा गया है। किसको? काला पैगोडा किसको कहा गया है? कोणार्क के सूर्य मंदिर को, ठीक है। बात करते हैं आगे, लिंगराज मंदिर आता है उड़ीसा में ही है, ठीक है। लिंगराज मंदिर भुवनेश्वर में स्थित है और इसका मंदिर का निर्माण किस शैली में हुआ था? नागर शैली में हुआ था लिंगराज मंदिर का निर्माण, ठीक है। और साथ ही जो है कि ये एक किस, ये एक सर्वोत्तम आर्य, आर्य नागर शैली का पूछा जाए किस शैली का उदाहरण है लिंगराज मंदिर कोणा जो उड़ीसा भुवनेश्वर में स्थित है, वो जो है किस आर्य, किस, किस शैली का सर्वोत्तम उदाहरण है? अगर नागर शैली ना हो, आर्य नागर शैली हो तो आप उसको ही टिक करेंगे, ठीक है। आर्य नागर शैली और नागर शैली एक ही बात है, ठीक है, कुछ भी आ जाए आपको टिक करना है, आर्य नागर शैली या नागर शैली। और लिंगराज मंदिर का जो सबसे आकर्षक भाग है वो इसका शिखर है, जिसकी ऊंचाई कितनी है? शिखर की ऊंचाई 180 फीट है, ठीक है, 180 फीट है, ये आपको याद रखना है। साथ में जगन्नाथपुर, जगन्नाथ मंदिर है उड़ीसा राज्य के पुरी जिले में जगन्नाथ मंदिर, और ये भी नागर शैली में निर्मित है, ठीक है। जगन्नाथ मंदिर भी नागर शैली में स्थित है, नागर शैली में बना पड़ा है। और पुरी का जो सूर्य मंदिर है वो भी नागर शैली में ही निर्मित है, ठीक है, नागर शैली में ही निर्मित है। साथ ही बात करते हैं जगन लिंगराज मंदिर भी नागर शैली में है, जगन्नाथ मंदिर भी नागर शैली में ही निर्मित निर्मित है ये। और इसका निर्माण किसने कराया है? सोलंकी शासक भीमदेव भीमदेव प्रथम ने। पूछा जाए मोढेरा का मोढेरा का सूर्य मंदिर किसने निर्मित कराया गया, किसके द्वारा निर्मित कराया गया? ये भीम भीमदेव प्रथम के द्वारा निर्मित कराया गया। ये किन कौन से शासक से वंश कौन से शासक से वंश ये संबंधित है? सोलंकी वंश या इसको चालुक्य वंश भी कहा जाता है, ठीक है, सोलंकी या चालुक्य वंश। आपको याद रखना है कि सोलंकी सोलंकी आएगा तब भी आपको ध्यान रखना है, चालुक्य आ जाएगा तब भी आपको ध्यान रखना है कि भीमदेव प्रथम जो है किससे संबंधित है? सोलंकी या चालुक्य वंश से संबंधित है, जो कि मोढेरा का सूर्य मंदिर गुजरात में, ठीक है। बात करते हैं अंकोर वाट का मंदिर समूह। अंकोर वाट का मंदिर समूह जो कंपोचिया, जो कि वर्तमान में कंबोडिया में है, इसका निर्माण जो है कि सूर्यवर्मन द्वितीय ने कराया था बारहवीं सदी के दौरान। और ये जो है अपनी राजधानी जो कि कंपोचिया वर्तमान जो है जो कंबोडिया की राजधानी थी प्राचीन समय में यशोधा यशोधरपुर में, ठीक है, वर्तमान में इसको क्या कहा, अंगकोरा कहा गया, ठीक है, अंगकोरा या, या यशोधरपुर, प्राचीन समय में इसका नाम था यशोधरपुर, वर्तमान में इसको अंगकोरा कहा गया। वहाँ पर निर्मित है कौन सा? अंकोर वाट का सूर्य मंदिर, ठीक है। और अंकोर वाट का जो मंदिर है, अंकोर वाट का मंदिर किसने बनाया था? सूर्यवर्मन द्वितीय ने बनाया था, ठीक है। किसने बनाया था? सूर्यवर्मन द्वितीय ने बनाया था, आपको याद रखना है। इसके अलावा बात करते हैं कि ये विष्णु को समर्पित मंदिर है, ठीक है, विष्णु को समर्पित मंदिर है और यह मंदिर द्रविड़ शैली में बना है। पूछा जाए कि अंकोर वाट का जो मंदिर है वो किस शैली में बना है? द्रविड़ शैली में बना है। और ये विश्व का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर है। सबसे बड़ा विश्व का हिंदू मंदिर कौन सा है? अंकोर वाट का मंदिर है। कहाँ पर? वर्तमान में कंबोडिया या कंपुचिया में। आपको ध्यान देना है, कुछ भी ऑप्शन में आए कंबोडिया या कंपुचिया, आपको टिक करना है, ठीक है। बात करते हैं कि द्रविड़ शैली में निर्मित है, ठीक है। इसके बाद बोरोबुदुर का जो एक प्रख्यात यहाँ पर जो स्तूप है इंडोनेशिया के जावा द्वीप में। पूछा जाए बेरा जो कि बोरोबुदुर का स्तूप है वो कहाँ पर है? बोरोबुदुर का जो स्तूप है वो जावा जावा द्वीप में है, ठीक है, इंडोनेशिया में। इसको यूनेस्को ने अपनी विश्व धरोहर स्थल सूची में शामिल किया गया है, ठीक है। पांड्य शासनकाल के दौरान जो है कि द्रविड़ शैली में निर्मित मंदिरों का निर्माण हुआ था, ठीक है। पांड्य जो शासक थे उसके दौरान जो है कि मंदिरों का निर्माण किया किसमें हुआ था? द्रविड़ शैली में हुआ था। और पांड्य शासनकाल के दौरान जो है मंदिर छोटे छोटे थे, लेकिन किंतु उनके प्रांगणों के चारों ओर जो है प्राचीर बनाए गए थे और प्राचीन में भी जो है सामान्य थे, लेकिन किंतु जो प्रवेश द्वार था जिन्हें गोपुरम कहा गया है वो भव्य और विशाल होते थे, ठीक है। पूछा जाए किस शासन काल के दौरान जो है गोपुरों का निर्माण, गोपुरम का जो है निर्माण महत्वपूर्ण एक जो है कि अपनी विशिष्ट अलंकृत स्थिति को दर्शाता है, शिल्पकारिता की वो जो है गोपुरम का निर्माण दर्शाता है पांड्यों के शासनकाल में, ठीक है। पांड्यों के शासनकाल में गोपुरम का निर्माण मंदिर के जो है एक विशिष्ट शिल्पकारिता और अलंकृत अलंकारिता को दर्शाता है, ठीक है।
इसके बाद बात करते हैं महामल्ल शैली में। महामल्ल जो कि महामल्ल शैली हुई थी, महामल्ल शैली का विकास जो है नरसिंह वर्मन प्रथम जो है महामल्ल के द्वारा किया गया था, ठीक है। महामल्ल जो है नरसिंह वर्मन प्रथम के द्वारा किया गया, महामल्ल की इसने उपाधि धारण की थी नरसिंह वर्मन में, ठीक है। और महामल्ल शैली जो है इसी के द्वारा निर्मित की गई थी। और इसमें के बने जो है कि दो प्रथम स्मारक थे, एक तो मंडप था, साथ में जो एकाश्म मंदिर जिन्हें रथ मंदिर भी कहा गया, ठीक है। एकाश्म मंदिर और मंडप, मंडप और एकाश्म मंदिर किसके द्वारा निर्मित किए गए हैं, किसके अंतर्गत ये आए हैं, ये नरसिंह वर्मन के द्वारा जो है इनको बनाया गया था, ठीक है। रथ मंदिर और एकाश्म मंदिर ये और महामल्ल शैली का का जो इजाद जो शुरुआत करी थी किसने, नरसिंह वर्मन प्रथम ने करी थी। और नरसिंह वर्मन द्वितीय ने राजसिंह शैली का आपको राजसिंह शैली का विकास करा था, ठीक है। और इसमें जो है कि तीन मंदिर प्रमुख रूप से बने हैं, महाबलीपुरम में से प्राप्त हुए हैं, जिसमें शोर मंदिर है, तटीय शिव मंदिर कहा गया जिसको, साथ ही जो है कि ईश्वर मंदिर है और जो है कि मुकुंद मंदिर, ठीक है। मुकुंद मंदिर, ईश्वर मंदिर, शोर मंदिर जिसको तटीय शिव मंदिर कहा गया है, ये किस शैली में निर्मित है, ये आपकी जो है कि पल्लव कला की जो है राजसिंह शैली में निर्मित है, ठीक है। पल्लव शासन शासकों के द्वारा बनाया गया है, जो कि नरसिंह वर्मन द्वितीय ने बनाए हैं, ठीक है। नरसिंह वर्मन द्वितीय ने मुकुंद मंदिर, ईश्वर मंदिर और तटीय शिव मंदिर या शोर मंदिर बनाए हैं, ठीक है। ये आपको याद रखना है। और नरसिंह वर्मन प्रथम ने कौन से मंडप और एकाश मंदिर जिन्हें रथ मंदिर कहा है, वो नरसिंह वर्मन प्रथम के दौरान बनाए गए हैं, ठीक है, पल्लव शासकों के द्वारा। शोर मंदिर जो है कि सबसे उत्कृष्ट जो है प्रथम इसका उदाहरण है, ठीक है। शोर मंदिर जो है ये पूछा जाए कि निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर राजसिंह शैली का जो है कि प्रथम उदाहरण है, शोर मंदिर उदाहरण है, ठीक है, आपको याद रखना है। और महाबलीपुरम का जो रथ मंदिर का निर्माण पल्लव शासकों के द्वारा कराया गया है और यह मंदिर एकाश्म यानी पत्थरों से निर्मित है। पल्लवकालीन महामल्ल शैली में बने रथ मंदिर एकाश्म मंदिर में द्रौपदी का रथ मंदिर सबसे छोटा है, ठीक है। पूछा जाए पल्लव काल के दौरान जो है महामल्ल शैली के दौरान बने हुए एकाश्म मंदिरों में सबसे छोटा मंदिर कौन सा है, द्रौपदी का रथ मंदिर, ठीक है। द्रौपदी का रथ मंदिर सबसे छोटा है और इसमें किसी भी तरह का अलंकृत नहीं किया गया है। यह मंदिर जो है हाथी और सिंह के जो है पशुओं के आधार पर टिका, ठीक है। सिंह और हाथी का जो है अलंकृत किसमें किया गया है, किस मंदिर में बनाए गए हैं सिंह और हाथी, ये आपके द्रौपदी के रथ मंदिर में बनाए गए हैं, ठीक है। बात करते हैं आगे कोरंगनाथ मंदिर। कोरंगनाथ मंदिर जो कि कहाँ पर स्थित है, श्रीनिवासन, श्रीनिवासन लुर में, ठीक है, श्रीनिवासन लुर में स्थित है। और इस मंदिर का निर्माण चोल शासक जो है परांतक प्रथम ने कराया था, ठीक है। चोल शासक परांतक प्रथम ने जो किस मंदिर का निर्माण कराया गया, कोरंगनाथ का मंदिर, ठीक है। कोरंगनाथ का मंदिर कहाँ पर है, श्रीनिवासन लुर में, ठीक है, श्रीनिवासन लुर में ये स्थित है कोर कोरनाथ का मंदिर, ठीक है। ये चोल शासक जो है कि परांतक प्रथम के द्वारा इसका निर्माण कराया गया था। तंजावर का जो है राजराजेश्वर या बृहदीश्वर मंदिर का निर्माण राजराज प्रथम ने कराया है, एक बार पहले बता चुके हैं, ठीक है। साथ ही बात करें इस शासनकाल के दौरान इसके दौरान जो है कि ये जो राज राजेश्वर या बृहदीश्वर मंदिर है, तंजौर का जो मंदिर है, उसका निर्माण जो है ग्रेनाइट के पत्थरों से निर्माण किया गया है, निर्मित किया गया है इसको, ठीक है। राजराज प्रथम जो है चोल जो कि राजराज प्रथम का जो पुत्र था राजेंद्र चोल के शासनकाल में गंगेकोट चोलपुरम में जो है मंदिर का निर्माण कराया गया, ठीक है। गंगेकोट चोलपुरम के मंदिर का निर्माण किसने कराया? राजेंद्र प्रथम ने कराया, ठीक है। राजेंद्र चोल प्रथम ने कराया। किसका पुत्र था? राजराज प्रथम का पुत्र था। और राजराज प्रथम ने तंजौर का मन, तंजौर का शिव मंदिर या फिर इसको कह सकते तंजौर का मंदिर या फिर इसको राजराजेश्वर मंदिर या बृहदीश्वर मंदिर का निर्माण कराया। किससे निर्मित है? ग्रेनाइट के पत्थरों से निर्मित है, ठीक है। ये आपको याद रखना है। किससे संबंधित है ये? चोल साम्राज्य से संबंधित है, ठीक है। कौन कौन से चोल साम्राज्य से जो है कि के कोरंगनाथ का मंदिर भी चोल साम्राज्य से संबंधित है, जो कि परांतक प्रथम ने बनाया था, ठीक है। ये आपको याद रखना है। और राजराज द्वितीय, राजराज द्वितीय के द्वारा जो है कि दारास, दारासुरम, दारासुरम का जो है एकेश एरावतेश्वर मंदिर, दारासुरम का एरावतेश्वर मंदिर किसने बनाया है? राजराज द्वितीय ने बनाया है। और जो है कुलोत्तुंग द्वितीय तृतीय के द्वारा, कुलोत्तुंग द्वितीय तृतीय के द्वारा त्रिभुवन का जो है कंप, कंपहेश्वर मंदिर, कंपहेश्वर मंदिर किसने बनाया है? चोल साम्राज्य की बात हो रही है, ठीक है। साले जो है सारे के सारे ये जो है कि चोल शासक हैं। कुलोत्तुंग तृतीय ने जो है त्रिभुवन का जो है कि कंपहेश्वर मंदिर बनाया था। राजराज, राजराज द्वितीय ने दशा, दशासुरम का जो है ऐरावतेश्वर मंदिर बनाया, ठीक है। कंप, जो कि कंपहेश्वर मंदिर को जो है त्रिभुवनेश्वर मंदिर भी कहा गया, ठीक है। कंपहेश्वर मंदिर को, कंपहेश्वर मंदिर को जो है त्रिभुवनेश्वर मंदिर भी कहा गया है। और कंपहेश्वर जो मंदिर है उसकी योजना ऐरावत मंदिर के समान मिलती है, ठीक है। ऐरावत मंदिर किसने बनाया था? राजराज द्वितीय ने बनाया है। तो ऐरावत पर्वत के समान मिलती जुलती है किसकी? कंपहेश्वर मंदिर की, मंदिर की निर्माण की योजना। और जो किसने बनाई है? ये जो है कुलोत्तुंग तृतीय ने बनाया था, ठीक है। कंपहेश्वर का जो है मंदिर, कंपहेश्वर का मंदिर। और इस मंदिर में जो है कि मूर्तिकारी की अधिकता की अधिकता है। और नीलकंठ शास्त्रों में इससे मूर्ति दीर्घा भी कहा गया है, ठीक है। नीलकंठ जो शास्त्री थे, इतिहासकार थे, उन्होंने जो है कि इसे मूर्ति दीर्घा कहा गया। पूछा जाए मूर्ति दीर्घा किसे कहा गया है? कंपहेश्वर मंदिर को कहा गया है, जो कि किसने बनाया था? कुलोत्तुंग तृतीय ने बनाया था, चोल शासक, ठीक है। सोनगिरी दतिया मध्य प्रदेश में स्थित है। यहाँ से जो है पंद्रह किलोमीटर की दूरी पर जैनियों का जो है कि जैनियों का जो पवित्र स्थान है जैनियों का। और सोनगिरी में जो है कि सोनगिरी के चारों ओर सफ़ेद जैन मंदिर स्थापित किए गए हैं। वर्तमान में यहाँ पर सतहत्तर जैन मंदिर पहाड़ी में है और 26 मंदिर जो है जैन के, जैनियों के जो है गांव में है। कुल मिलाकर के 103 मंदिर समूह है कहाँ पर? जैनियों के हैं सोनगिरी में, ठीक है, दतिया मध्य प्रदेश में, ठीक है, दतिया जिला मध्य प्रदेश में आपको याद रखना है कि। और यहाँ का जो सत्तावनवां मंदिर है, सत्तावनवें नंबर का जो मंदिर है वो मुख्य मंदिर है, ठीक है, सत्तावनवें नंबर का मुख्य मंदिर है कहाँ पर? ये जैनियों का जो उदयगिरी दती उदयगिरी सोनगिरी, ठीक है, सोनगिरी दतिया मध्य प्रदेश में, ये आपको याद रखना है। विरूपाक्ष मंदिर की बात होती है, विरूपाक्ष मंदिर कर्नाटक में है, हम्पी में, कर्नाटक हम्पी में विरूपाक्ष मंदिर स्थित है। और ये जो भगवान शिव को समर्पित मंदिर है, जो कि विरूपाक्ष, जो कि विरूपाक्ष नाम से जाना गया है, ठीक है, विरूपाक्ष नाम से जाना जाते हैं यहाँ पर शिव को किस नाम से जाना जाता है? विरूपाक्ष नाम से जाना जाता है। हम्पी जो कि कर्नाटक में है, ठीक है, यहीं पर जो है कि विरूपाक्ष मंदिर है, ठीक है, ये हम्पी में ही जो है क्या विरूपाक्ष मंदिर है कर्नाटक में, आपको याद रखना है। बात करते हैं कि नागर, द्रविड़ और बेसर शैलियों की। यहाँ पर आप मान इसमें चित्र में साफ साफ देख सकते हैं, पहली जो शैली है वो नागर शैली आती है, द्रविड़ शैली कैसे बनती है और बेसर शैली में कैसे बनती है, ठीक है। नागर शैली, नागर शैली, नागर शैली और बेसर शैली, इन दोनों शैलियों को अगर हम जोड़ देंगे तो आपकी बन जाती है बेसर शैली, ठीक है। नागर और द्रविड़ शैली को जोड़ेंगे तो बेसर शैली बन जाती है। आप देख सकते हैं कि सीधे सीधे चित्र में इन दोनों का मिश्रित रूप देखने को मिल रहा है। ये वाला हिस्सा यहाँ पर आ रहा है, ठीक है, और जो इस तरीके का ये जो हिस्सा है ये यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो बेसर शैली द्रविड़ और नागर शैली को जोड़ करके बनाई गई है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। नागर और द्रविड़ बेसर शैली की बात करें, भारतीय मंदिरों में जो है तीन, भारतीय मंदिर वास्तुकला में जो है तीन प्रमुख जो है शैलियों का देखने को मिलती है, जिसमें नागर शैली समस्त उत्तरी भारत में नागर शैली प्रचलित है। उड़ीसा के मंदिर जो है विशुद्ध रूप से जो भी उड़ीसा में मंदिर हैं वो मुख्य रूप से नागर शैली में बने हैं, ठीक है। उड़ीसा के सारे के सारे मंदिर, कोई से भी मंदिर उड़ीसा में जो भी स्थित हो, भले ही वो आपका लिंगराज मंदिर हो गया या फिर जो है कि आप पुरी का जो है कि कोणार्क मंदिर हो गया, ठीक है। इसके अलावा जो है कि आपका जगन्नाथ मंदिर हो गया, जगन्नाथ भगवान का, ठीक है। ये सारे मंदिर जो है कि किसमें बने हैं, नागर शैली में बने हैं। कौन से, उड़ीसा के क्षेत्र में, ठीक है। उड़ीसा उत्तर भारत में, समस्त उत्तर भारत में नागर शैली विकसित है। द्रविड़ शैली का प्रसार जो है दक्षिण भारत में हुआ था, विशेषकर जो है कृष्णा नदी और जो है कि कुमार अंतरी जो तमिलनाडु का क्षेत्र है उसमें, ठीक है, यहाँ पर। और बेसर शैली का विकास जो है कि नागर और द्रविड़ शैली के मिलाने से हुआ था। कन्नड़ प्रदेश में जो है चालुक्यों के द्वारा नागर शैली का प्रयोग किया गया, ठीक है। पूछा जाए चालुक्य से संबंधित कोई सा भी मंदिर हो तो आपको सीधे सीधे उसमें बेसर शैली का प्रयोग करना है, ठीक है। बेसर शैली ही इन्होंने ज़्यादा चालुक्य शासकों ने जो है प्रयुक्त करी है और इसी कारण इसको चालुक्य शैली भी कहा गया, ठीक है। चालुक्य शैली या बेसर शैली एक ही बात है, चालुक्य के द्वारा अधिक प्रयोग किया गया था, इसके लिए इसको बेसर शैली भी को चालुक्य शैली भी कहा गया, ठीक है। पंचायतन शब्द की बात करें, ये मंदिर रचना से संबंधित है। इसमें जो पंचायतन जो था वो बद्रीनाथ कपूर के द्वारा इसकी जो है रचित जो है बृहद प्रमाणिक हिंदी कोश में इसको, इसका जो कि इसके अनुसार क्या था, इसके अनुसार जो है पंचायतन एक जो पुल्लिंग शब्द है, ठीक है। बृहद बृहद प्रमाणित रचित जो कि हिंदी कोश है, कि इसकी जो है रचना किसने करी है, आचार्य रामचंद्र ने करी है। पूछा जाए बृहद प्रमाणित हिंदी कोश, बृहद प्रमाणित हिंद, प्रमाणिक हिंदी कोश की रचना किसने करी है, आचार्य रामचंद्र वर्मा ने करी है, ठीक है। और यहाँ पर पंचायतन को पुल्लिंग शब्द से, पुल्लिंग शब्द बताया गया है और जो एक ये मंदिर रचना शैली को निर्देशित करता है पंचायतन शब्द, ठीक है। इसमें एक मुख्य देवता होते हैं, साथ में जो चन, चार अन्य देवताओं की मूर्ति इसमें संयुक्त रूप से रखी जाती है, ठीक है। जैसे शिव पंचायतन कहा गया है, राम पंचायतन मंदिर है, ठीक है। बद्रीनाथ मंदिर, बद्रीनाथ जो मंदिर है उसमें भी जो है कि पांच मूर्तियां हैं, जो कि एक बद्री पंचायतन के नाम से इसको जाना गया है, ठीक है। उसके बाद ही यहाँ से पंचायतन शब्द की उत्पत्ति होती है, ठीक है। राजस्थान का जो उदयपुर मंदिर में, उदयपुर में स्थित जो जगदीश मंदिर है उसको शिल्पकला की दृष्टि से एक अनोखा मंदिर है और यह मंदिर पर जो पंचायतन शैली में मिला। पूछा जा सकता है राजस्थान में स्थित जो उदयपुर में स्थित है जगदीश मंदिर, जगदीश मंदिर कहाँ पर स्थित है? राजस्थान के उदयपुर में, ठीक है। और ये जगदीश मंदिर किस शिल्पकला का अनु जो कि उत्कृष्ट नमूना है? पंचायतन मंदिर शैली का, ठीक है, पंचायतन शैली का उत्कृष्ट नमूना है। कौन सा? जगदीश जगदीश मंदिर राजस्थान में जो स्थित है, ठीक है। चार लघु मंदिरों चार लघु मंदिरों में से परिव्रत होने के कारण इसे पंचायत मंदिर कहा जाता है, ठीक है, पंचायत कहा गया। चार लघु मंदिर हैं क्योंकि यहाँ पर चार जो है कि एक मुख्य देवता होते हैं, साथ में उनके जो है चार अन्य मूर्तियाँ भी रखी जाती हैं उस मंदिर में, वो पंचायतन शैली में निर्मित किया जाता है, ठीक है। यानी कि एक मंदिर यहाँ पर बनाया गया, एक मंदिर यहाँ पर, एक मंदिर समूह में, पूरा एक मंदिर इसी के अंदर समूह में बनाया जाता है, ठीक है, वो पंचायतन कहलाता है। प्रसिद्ध जो नैमिषारण्य स्थल है, नैमिषारण्य कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश के सीतापुर में है नैमिषारण्य, ठीक है। यहीं पर महर्षि दधीच ने जो है कि अपनी अस्थियाँ इंद्र को दान करी थी, जिसने बाद में इंद्र, ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं। तो दोस्तों ये था हमारा वीडियो जिसमें हमने पूरा इतिहास, जो प्राचीन भारत का इतिहास है, ये हमारा अंतिम वीडियो था प्राचीन भारत इतिहास के विषय के क्रम में। इसमें हमने कोशिश करी जितनी भी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं स्थापत्य कला से, वो सभी आपके सामने रखने की, जो कि परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। यहाँ से प्रश्न बनते हैं दोस्तों, इससे बाहर से प्रश्न बनने की बहुत ही कम चांस हैं दोस्तों। 99% जितना भी चीज़ें हमने आपको प्राचीन भारत से जो भी मटेरियल आप तक पहुँचाया है, जो भी विषय आप तक पहुँचाए हैं, वहीं से ही प्रश्न बनेंगे, उससे बाहर प्रश्न जाने की संभावना बहुत ही कम है दोस्तों। अगर एक दो प्रश्न बाहर चले भी जाते हैं तो कोई इतनी ज़्यादा आपको परेशानी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि और सारी चीज़ें हम आप तक पहुंचा दी हैं जितने भी हो सकता था। इसके अलावा दोस्तों अब हम अगला आपके सामने जो विषय लेकर के आएंगे उसको हिंदी विषय लेकर के आएंगे, उसके साथ ही आपका भारतीय राज व्यवस्था, साथ में जो है कि उत्तराखंड के इतिहास से संबंधित चंद पवार, साथ ही जो है कि गोरखाओं और अंग्रेजी शासन काल के दौरान जो महत्वपूर्ण घटनाएं हैं उनका वीडियो भी आप तक पहुँचाएंगे परीक्षा से पहले पहले। साथ ही दोस्तों वीडियो पसंद आता तो अपने दोस्तों से अवश्य साझा करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें दोस्तों। दोस्तों हम मध्यकालीन भारत आप तक नहीं पहुंचा रहे हैं क्योंकि मध्यकालीन भारत से इतने ज़्यादा प्रश्न नहीं पूछे जाते हैं दोस्तों। प्राचीन भारत और साथ में आधुनिक भारत से ही बहुत ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं। मध्यकालीन भारत से कुछ चीज़ें ही पूछी जाती हैं जो कि औरंगजेब, साथ में मुगल और शेरशाह सूरी के दौरान जो प्रथम घटनाएं घटी हैं उन्हीं से पूछी जाती हैं, ज़्यादा और पूछी नहीं जाती हैं। विशेषकर मध्यकालीन भारत से इतने ज़्यादा प्रश्न नहीं बनते हैं, तो इसीलिए हम उस विषय को कवर नहीं करा रहे हैं। आने वाले समय में मध्यकालीन भारत से संबंधित संपूर्ण और विस्तृत जानकारी की वीडियो की सीरीज हाँ हम अवश्य आप तक पहुँचाएंगे, ताकि आप जो भी हमारे साथी लोग सी टेट, यू टेट अन्य जो परीक्षाएं देने जा रहे हैं प्रदेश में, तो उन, उनके लिए वो वीडियो लाभदायक साबित हों। साथ ही जो है कि पूरा कवर करने की कोशिश करेंगे, उससे बाहर कहीं से भी जो है परीक्षा में प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। तो दोस्तों मिलेंगे इसी क्रम में अपने वीडियो के अगले सीरीज में, तब तक के लिए नमस्कार। मिलेंगे आपको जल्दी ही। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, हमेशा मुस्कुराते रहिए, अपनी तैयारी बिल्कुल एकदम जारी रखिए दोस्तों, बिना किसी नकारात्मक सोच के सकारात्मक सोचिए, सकारात्मक दिशा में ही आगे बढ़ते रहिए। मिलेंगे दोस्तों अपने वीडियो में, नमस्कार।